अस्सलाम friends, welcome back to my channel. चलिए आइए अब novel का पार्ट नंबर 18 स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। डैमेट, पिछले कुछ घंटों से वो चेयर पर बंदी हुई थी और कमरे में सांस लेना दुश्वार हो रहा था। कलाई को झटका देते हुए जुनैरा खुद से बड़बड़ाई जब कमरे का दरवाज़ा खुला और वो तीनों लड़के अंदर दाखिल हुए थे। ब्रो, उसके हाथ खोल देते हैं। नहीं रुको, उस लड़के ने हाथ आगे करते हुए लड़के को टोका था। जुनैरा ने शक की नजर से उसको देखा जो उसकी रिस्ट वॉच पर बंदी घड़ी को देख से गौर से देख रहा था। जुनैरा ने खुद को झटका देकर उसका ध्यान घड़ी से हटाना चाहा, मगर वो एक ही पल में जोरदार थप्पड़ उसके गाल पर रसीद कर चुका था। उसके थप्पड़ ने जुनैरा के गाल पर सूरज छाप छोड़ी थी। वो दर्द और गुस्से से हंस कर रह गई थी। मुठिया बीचते हुए उसे खा जाने वाली नजरों से देख रही थी। देखो क्या तेवर है, जानती है यहाँ इसकी प्रोटोकॉल नहीं होगी, फिर भी आंखें ऐसे दिखा रही है जैसे अभी मुझे जान से मार देगी। यही गरूर तो तोड़ना है तेरा, सबके सामने थप्पड़ मारा था तूने मुझे, याद है तुझे? लड़के ने उसका जबड़ा जकड़ते हुए दांत पीस कर कहा तो जुनैरा नफरत से महज सा झटका। उसकी आंखों में डेढ़ नफरत थी, उसके बस में नहीं था, वरना वो अब भी एक जोरदार थप्पड़ उसके मुंह पर रसीद करती। बेचारी बेबस है, आज तो कुछ नहीं कर सकती, कोई नहीं बचा सकता। जी जी जी, दरवाज़ा बंद कर जेबी। उस लड़के ने हाँ में सर हिलाते हुए उस लड़के के दरवाजे को बंद किया था और साथ ही वो उसका स्कार्फ खींचते हुए ज़मीन पर गिरा चुका था। बहुत गुरूर है ना तुझे, बहुत अकड़ है ना तुझे, आज तेरी सारी अकड़ मैं निकाल दूंगा। उसे बाल से नोचते हुए वो दांत पीसते हुए बोला, प्लीज़ सर प्लीज़ जल्दी आ जाओ। जुनैरा ने आंखें बंद करते हुए दिल में दुआ की थी। सुबह की रोशनी खिड़की से कमरे में दाखिल हुई थी। वो आंखें वाह करते हुए वाल पर लगी हुई वॉच पर टाइम देते हुए उठी। आज वो पहले की निस्बत जल्दी उठी थी। खिड़की को घूरते हुए वो उठी। आहर पर्दे किसने और क्यों हटाए थे? उस धूप ने उसकी नींद में खलल पैदा करने की हिम्मत कैसे की थी? वो स्लीपर्स पाँव में डालती हुई और खिड़की की तरफ बढ़ती जब कमरे का दरवाज़ा खुलता हुआ फीमेल सर्वेंट ब्रेकफास्ट ट्रॉली लेकर कमरे में दाखिल हुई थी। गुड मॉर्निंग मैम, टेबल पर नाश्ता लगाते हुए सर्वेंट बोले, आज ब्रेकफास्ट जल्दी क्यों लगा रही हो? शायरी कहाँ है? बालों में कैचर दुरुस्त करती हुई वो सवाल करने लगी। मैम सर ने विंडो से पर्दा हटाने के लिए कहा था और आपको जल्दी रेडी होने का कहा था। आप नाश्ता कर लें, बाहर ड्राइवर आपका वेट कर रहा है। क्यों, किस लिए? अशीक ने हैरत से उसको घूरा। मैम आपको कॉलेज छोड़ना है, सर्वेंट ने हल्की सी मुस्कुरा मुस्कान लबों पर सजाकर कहा, जिसे इसे ये कहते हुए बेख्तियारी तौर पर हंसी आई थी। हमें कहीं नहीं जाना, आप अपने सर को कह दे जाकर। अशी को जैसे सांप सूख गया था। वो सीने पर हाथ बांधकर हिकलाते हुए बोली, कॉलेज का नाम सुनकर उसका दिल हलक तक ही तो आ गया था। मैम सर हमसे नाराज होंगे और शायद पनिशमेंट भी दे दे, आप प्लीज़ रेडी हो जाए। सर्वेंट ने घबराते हुए कहा। अशीक ने लब बीच से कल तक सब ठीक था, आज वो उसके सर पर कॉलेज का बम फोड़ चुका था। वो मुर्दा कदमों के साथ वाइट यूनिफॉर्म लेकर फ्रेश होने के लिए चली गई थी। सर्वेंट ने सुख का सांस लिया था। शायरी आपने अच्छा नहीं किया, हमारे साथ हमसे एक बार भी नहीं पूछा, हम कॉलेज नहीं आना चाहते और आपसे दूर तो बिल्कुल भी नहीं। बाल में ब्रश फेरते हुए वो नम आंखों से आईने में अपना अक्स देते हुए खुद से हम कलाम हो रही थी। वो दबे पाँव अंदर दाखिल हुआ था, मगर अशीक ने उसका अक्स मिरर में देख लिया था। सुरी माइल आंखों से उसे कुछ सेकंड घूरा और फिर बाल बांधने की नाकाम कोशिश की, मगर यह भी उससे ना हो सका। उसके बाल बहुत लंबे थे, उसने कभी भी खुद इनको नहीं बांधा था। उसकी टेक केयर ही उसके सारे काम करती थी। वो मबस सा मुस्कुराया, उसके करीब आते हुए उसके हाथ से ब्रश लिया। आपने ऐसा क्यों किया? सबस झील सी आंखों में नमी आई और आंसू से आंसू के टुकड़े गुलाबी गालों पर लटक रहे थे। उसकी आंखों में आंसू देखकर शाहवीर की धड़कन रुकी थी। वो ब्रश सर पर रखकर उसका चेहरा अपनी जानिब करते हुए उसके सामने घुटनों के बल बैठा। अशीर ने रोते हुए हिचकी ली। हमें नहीं जाना, हमें आपसे अलग हो क्यों कर रहे हैं? I promise हम आपको तंग नहीं करेंगे ना, जिद ही नहीं करेंगे। आप हमें अकेला कॉलेज मत भेजें। वो सिसकी लेते हुए हल्की बेड पर नाजुक हाथ रखते हुए बोली। दोनों नजरों का तकरार हुआ। शाहवीर के दिल ने एक पीठ मिस की, जबकि अशी को उसकी कल रात की की गई गुस्ताखी याद आई। उसके गुलाबी गलों पर हया की फैली सुरी उसके चेहरे से हाथ हटाते हुए वो कुछ इंच पीछे हुई और नजरों से बाकायदा झुर्री ली। दिल शिद्दत से दग दग कर रहा था। शाहवीर के लबों पर मुस्कुराहट पुरकशिश सा रक्स किया। उसका डिम्पल वाजा हुआ। वो हल्के को वो सर को हल्के से जन्मिश देकर नजर झुका गई थी। उसके कंधे से थाम कर चेयर पर बिठाते हुए वो नरमी से उसके बालों में ब्रश फेरने लगा था और दिल ही दिल में हम आपसे कभी बात नहीं करेंगे जैसे हालात सोचते हुए लब बीच गई। सर में बेहद दर्द के साथ जिसमें बहुत थकान महसूस हो रही थी। बामुश्किल आंखों को खोलते हुए उसकी नजर सामने चेयर पर बैठे वजूद पर गई। ब्लैक मास्क, वही हैजल आंखें, वो तो उसे जानती थी। ये शख्स उसके दिल के बेहद करीब था। चेहरे से मास्क हटाते हुए वो उसकी सिमत बढ़ा। ज़ारा की आंखों से आंसू की लड़ियां टूटी थी। वो उसके सामने घुटनों के बल बैठा था। वो खौफजदा नजर से देखते हुए झुटकी ले चुकी थी। पैर छल हो चुके थे, उठने की हिम्मत नहीं थी। वह शर्मिंदगी से सर झुकाते हुए उसके सामने हाथ जोड़ चुका था। ज़ारा का दिल डूबता हुआ चला गया। मुझे माफ़ कर दे ज़ारा, मैंने जो कुछ किया उसके सामने ये माफ़ी कुछ भी नहीं है। आपको हर सज़ा कबूल होगी मुझे, मगर मुझसे दूर जाकर उस दिल का कर मत बढ़ाएं। नजर झुकाए वो सब कह कर आज अपने गरूर तोड़ चुका था। आज उसने मोहब्बत के सामने घुटने टेक दिए थे, या फिर वो उसे मगरूर समझती थी, मगर वो तो सिर्फ उससे मोहब्बत करता था और आज मोहब्बत में वो झुक गया था। जुनैरा के हाथ खोलते हुए लड़के ने उसे बाजू से अपनी जान में खींचा। आज सही मायने में उसे खौफ आया था। आंसू उसके गालों को भिगोते हुए ज़मीन बोस हो रहे थे। मुझे माफ़ कर दे हरब, आंखें मीचते हुए उसे अंदर ही अंदर चीखा कहा जब कमरे का दरवाज़ा जोरदार के साथ ज़मीन पर गिरा था। जुनैरा ने बेयकीनी से आंखें खोली थी। ब्लैक यूनिफॉर्म में ब्लैक मास्क से चेहरा डाम कर कुछ लोग अंदर दाखिल हुए थे। एक गार्ड ने उसे मुतमईन करके बाहर जाने का इशारा किया। जुनैरा ने कांपते हुए वजूद को बाहर घसीटता सामने ब्लैक थ्री पीस सूट में मलबूस एक शख्स फोन पर किसी से बात कर रहा था। जुनैरा ने आसपास नजर घुमाई और भी बहुत सारी लड़कियां वहां पर थी जिन्हें सही सलामत वहां से निकाला जा रहा था। जुनैरा ने सुख का सांस लेते हुए दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा किया। Please tell me your name and address. एक गार्ड डायरी और पेन लिए उसकी तरफ बढ़ा था। वो सटपटा गई थी अचानक से। Leave this girl alone, I will handle. Phone पर बात करते हुए उसने गार्ड को संजीदगी से कहते हुए इशारा किया। गार्ड सर को हाँ में हिलाते हुए उसे दूर हट गया था। वो फोन को पेन की पॉकेट में रखते हुए उसकी तरफ मुड़ा था। जुनैरा ने हैरानी से देखा था। वो आगे चलते हुए बोला। जुनैरा ने घबराते हुए उसका पीछा किया था। कुछ ही फासले पर वो रुका था। जुनैरा ने उसकी आंखों के पीछे देखा, सामने हरब खड़ा था। आंसू बेहतियार जुनैरा की पलकों से टूटते चले गए थे। वो बगैर किसी की परवाह किए उसकी सिमत भागी थी। हरब ने संजीदगी से उसे देखा था तो वो दौड़ती हुई सीधी उसके सीने से सिमट गई थी।
हड़प ने अपने मज़बूत बाजू का घेरा बनाया था उसकी पुश्त पर। पीछे खड़े शख्स ने संजीदगी से पेन की पॉकेट में हाथ डाले थे। बारिश ने हड़प और जुनैरा दोनों को बेगौर दिया था। जुनैरा ने कामते हुए हड़प को देखा था और उस शख्स को देख रहा था। ही ही सेव्ड मी। जुनैरा ने हड़प का हाथ थामते हुए सिसक कर कहा। हड़प ने सख्त नज़र से उसे देखा था। वो मुंह सा मुस्कुराया और सीने पर हाथ रखते हुए पीछे हटा था। हड़प कुछ सेकंड से उसे संजीदगी से देखता रहा। वो बाकी गार्ड जो ऑर्डर दे रहे थे उसकी गाइड के मुताबिक सबको सही सलामत घर पहुंचाने के लिए रवाना हो रहे थे। I am so sorry, Zunaira ने कांपते हुए कहा। हरब ने अपना ब्लू कोट उतारकर उसके कंधे पर डाला था, उसे लेकर गाड़ी में बिठाया था और वहां से रवाना हो गए थे। वहां का शख्स ने संजीदगी से आंखों से ब्लैक सन ग्लासेस उतारे थे। उसकी नीली पुरकशिश आंखों ने हरब की गाड़ी का कुछ फासले तक पीछा किया था, यहाँ तक कि वो आंखों से ओझल हो चुकी थी। उन्हें डार्क रूम शिफ्ट कर देना। Let me handle this myself. Glasses वापस लगाते हुए वो कार की तरफ बढ़ते हुए बोला। गार्ड ने इन लड़कों को हथकड़ियां लगाई थी। एक गार्ड ने उसकी ब्लैक मर्सिडीज का दरवाजा खोला था और उसे इशारा करते हुए ड्राइविंग सीट पर विराजमान होते हुए वहां से कार निकाल चुका था। ज़ारा रोते हुए उसके हाथ पर हाथ रख चुकी थी। मरजान ने सख्त नजर से उसको देखा था। उसकी ब्राउन आंखों में सुर्खी फैली हुई थी और चेहरा था जो आंसू से तर था। ज़ारा उठते हुए मरजान के मजबूत सीने से लग कर फूट फूट कर रोने लगी। मरजान ने सुकून से आंखें बंद करते हुए उसे अपने सीने में भींचा था। I am sorry for just forgive me. उसे ज, उसे साथी से सीने से लगाते हुए वो गंभीर लहजे में बोला और साथ उसकी पेशानी पर होंठ रखे। जस्ट डोंट प्लीज, ज़ारा ने रोते हुए कहकर उसका हाथ थामा था। मरजान ने उसके हाथ की पुश्त पर होंठ रखे और उसे मजबूती से अपने हसार में छुपा चुका था। वो बुरी तरह से उसके हसार में सिसक रही थी। मरजान उसकी तेज धड़कन बखूबी सुन रहा था, मगर उसे खुद से अलग नहीं करना चाहता था। बहुत इंतजार के बाद उसे ये लम्हा नसीब हुआ था। मुझे छोड़कर नहीं जाएंगी ना आप? मरजान ने उसके हाथ को थामते हुए नरमी से पूछा। ज़ारा ने नाम में सर हिलाते हुए उसकी हैजल आंखों में झोंका, जिसमें उसके लिए सिवाय मोहब्बत के कुछ नहीं था। कितनी मोहब्बत करता था वो उसे, कितना इंतजार किया था उसने। ज़ारा ने लब भींचते हुए आंखें मीची। एक मोती दो दोबारा उसके गाल पर टूट कर गिरा। डोंट क्राई ज़ारा। मरजान ने उसे दोबारा सीने से लगाया था। मरजान ने सिसकी भरते हुए हाँ में सर हिलाया था। यहाँ देखे मेरी तरफ। मरजान ने उसका चेहरा थोड़ी से थामते हुए अपनी जानिब किया था। ज़ारा ने सुर्ख आंखों से उसे देखा था। आपको पता है आज क्या है? मरजान ने मुस्कुराते हुए उसके गाल को सहलाते हुए पूछा। ज़ारा ने ना में सर हिलाया था। हैप्पी बर्थडे माय लव। मरजान ने धीरे से उसके कान में सरगोशी की थी। उसके यह लफ्ज़ अदा करते ही कमरे की लाइट्स रोशन हुई थी और ऊपर से उन पर गुलाब की पत्तियों की बरसात हुई थी। ज़ारा ने हैरानी से आसपास देखा था। ये एक बहुत बड़ा हॉल था जिसे पिंक फूलों से और वाइट पर्दों से सजाया गया था। नीचे रेड कालीन बिछाया गया था। तुम्हें पता है ये न्यूबी कौन है? कुछ लड़कियों का ग्रुप अशी के सामने रुका था। आरी फ्री लेक्चर था। वो उदास बैठी हुई थी गार्डन में और शायरी के बारे में सोच रही थी, कैसे उसने एक पल में उसे खुद से अलग कर दिया था, बगैर ये सोचे कि वो अकेली घबराती है। तुम नहीं हो क्या न्यूबी? एक लड़की ने उसके लंबे बालों को खींचा था। वो घबराते हुए उठी थी और दूसरी लड़की ने हंसते हुए उसकी ब्रेड को खींचा था। उसके बाल खुल चुके थे। स्टे अवे। अशीक ने गुस्से से उसे पीछे दिखा दिया था। कितनी मोहब्बत से सुबह उसके शायरी ने बाल बनाए थे, ये सोच कर उसे गुस्सा आया था, जबकि दूसरी लड़की को तो जैसे आग लग गई थी। अरीशा, बैग देना इसका मुझे, इस लड़की ने पहली बार लड़की से कहा। उसने फौरन अशीक का बैग उठाते हुए उसे पकड़ाया था। अशीक ने अपना बैग लेने की कोशिश की, मगर अरीशा ने उसे दिखा दिया और वो गिरते हुए संभल गई थी।
Well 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 let's see इस बीच के पास क्या है। इस लड़की ने उसका बैग ज़मीन पर उल्ट दिया। अशी की बुक्स नीचे गिरी थी। सभी लड़कियां हंसी थी। अशी ने लब बीचते हुए नीचे बैठी और खामोशी से अपनी बुक्स समेटने लगे। जब अरीशा ने इस लड़की को इशारा किया और वो उसके हाथ पर बूट रख चुके थे। अशी ने सिसकते हुए हाथ को पीछे धकेला। उसकी उंगलियां सुर्ख पड़ चुकी थी। क्या हो रहा है वहाँ? टीचर की आवाज़ पर सब लड़कियां वहां से हटना शुरू हो गई थी। Hamna Malik, just remember my name newbie, ये तो स्टार्ट है, तुम्हें तो कल देखूंगी मैं। उसकी बुक पर पैर रखते हुए आगे बढ़ गई थी। अशी की ग्रीन आंखों में आंसू का झरना सा जमा हुआ था, मगर वो रोना नहीं चाहती थी। बुक्स को बैग में रखते हुए वो हाथ से सख्ती से आंसू साफ कर चुकी थी। वॉच पर टाइम देते हुए वो सर पर ब्लैक चादर डालते हुए मेन गेट की तरफ बढ़ गई थी, क्योंकि छुट्टी का वक्त हो चुका था। गेट पर दोबारा से उसे हमना नजर आई थी। वो बगैर किसी चादर के गले में छोटा सा वाइट स्कार्फ डाले हुए खड़ी थी। अशी को देखकर वो एक लड़की को इशारा करते हुए उसके पास आकर रुकी थी। अशीक ने सर से चादर दुरुस्त की थी। Afsha, just look at this middle class girl, Hamna ने अशीक की तरफ इशारा करते हुए दूसरी लड़की से कहा। अफशा ने तंज़िया नजर से अशीक को सर से पैर तक देखा। ऐसी लड़की को कौन से लड़के घास डालते होंगे, you know बहन टाइप लड़कियां। अफशा ने हमना के हाथ पर हाथ मारते हुए ताली बजाकर कहा और साथ ही हंसी थी। अशीक ने लब बीचते हुए गेट की तरफ देखा था, जैसे वो इन्हें नजरअंदाज कर रही हो। ओ यस, जैसे वो माली का बेटा। हमना ने जोर से हंसते हुए कहा। अफशां को तो फलक शिगाफ कहकहा लगा चुकी थी और हंसते हुए मुंह पर हाथ दे चुकी थी। You know मुझे वैसे मैन पसंद है, mature, dashing, handsome and hot. Hamna ने सामने रुकती लैंड क्रूजर से उतरते हुए शख्स की तरफ इशारा किया। अशीक ने उसकी नजरों का ताक़ुब किया। ग्रे शर्ट, ऊपर ग्रेडी का सोल ओवर कोट और उसके नीचे ब्लैक पैंट, वाइट स्नीकर्स। वो तो जैसे सबकी अटेंशन हासिल कर चुका था। वह हुस्न मगरूर ग्लासेस उतारे हुए उसे ही तलाश कर रहा था गेट से। He is so dashing, I mean. Afsha ने रश्क भरी नजर से उसको देख, देखा था। अशीक कंधे पर बैग दुरुस्त करते हुए गेट की तरफ बढ़ गई थी। चेहरे पर उदासी के साए थे। शावीर ने उसके लिए मर्सिडीज का फ्रंट गेट खुला था। अशीक चादर दुरुस्त करती हुई सीट पर बैठी थी, बगैर ये ध्यान दिए कि इस वक्त तकरीबन सभी लोग उन्हें देख रहे थे। गेट बंद करते हुए वो बगैर किसी इसकी किसी की तरफ नजरें उठाए हुए मगरूराना अंदाज में ड्राइविंग सीट पर बर्जमान हुआ था। आखिर वो गुरूर क्यों ना करता। उसने यूसुफ की मुंह बोलती तस्वीर था वो। हमना तो पूरी जल भुन गई थी, जबकि अफशां आधा मुंह खोले उन्हें देख रही थी। गाड़ी में इस वक्त बेहद सन्नाटा था। वो संजीदगी से ड्राइविंग कर रहा था। कुछ सेकंड के वक्फे के बाद वो अशीक की जानिब देखता, मगर वो विंडो से बाहर देख रही थी और मुकम्मल खामोशी थी। शावी की नज़र उसके हाथ पर पड़ी थी, जिस पर सुर्ख निशान का जख्म सा वाज़ेह था। उस बात से बेखबर के उसकी जानिब देख रहा था। दोनों हाथों की उंगलियां मरोड़ने में मसरूफ़ थी। नज़र सड़क पर मरकूज़ किए उसने उसका छोटा सा हाथ अपने मजबूत हाथ में लिया था। अशीक ने अब भी उसके जानिब नहीं देखा था। वो तो गहरी सोचों के समंदर में कहीं डूब चुकी थी। वो इस वक्त किसी और की मौजूदगी से बिल्कुल बेखबर थी। माजी कुछ साल पहले बेड पर बैग फेंकते हुए वो नीचे घुटनों में सर दी हुई बैठ गई थी। सिद्दीकी साहब उसके पीछे कमरे में दाखिल हुए थे। बिखरे बाल, सुर्ख आंखें, कमरे में हल्की हल्की सिसकियां सुनाई दे रही थी। सिद्दीकी साहब ने उसके सर पर हाथ फेरा तो उसने सर उठाया। सबज़ नैन कटोरे आंसू से भर चुके थे। वह रो रो कर अपना पूरा चेहरा भिगो बैठी थी।
क्या हो रहा है हमारी प्रिंसेस को? बाबा को नहीं बताएंगे आप? सिद्दीक के सामने उसके चेहरे पर बिखरे बाल दुरुस्त करते हुए उसके आंसू साफ करते हुए पूछा तो अशी का दिल पिघल गया। आंसू पहले से ज़्यादा कसरत से उसके गुलाबी गालों पर बहने लगे। वो रोते हुए मेरे बाबा के हसार में चली गई थी। सिद्दीक के सामने उसके सर पर बोसा दिया, उसे तसल्ली दी। कुछ देर बाद वो चुप हुई थी और बताना शुरू किया कि किस तरह आज उसे क्लास की लड़की ने फिर से तंग किया और उसकी नोटबुक फाड़ दी। कोई बात नहीं, हम अपनी प्रिंसेस को नई बुक नोटबुक्स ले देंगे बेटा। एंड बाबा ने आपको क्या सिखाया है? स्टे स्ट्रांग, किसी से भी नहीं डरना चाहिए और जब आपके साथ ज़्यादती हो तो आपको अपने हक में बोलना चाहिए, ना कि रोना चाहिए। आप तो मेरी प्रिंसेस हो, स्ट्रांग प्रिंसेस। सिद्दीक के सामने उसे नीचे से उठाया, उसके आंसू साफ किए, उसके बाप पर मुस्कुराते हुए हाँ में सर हिला गए। बाबा अशी के लब हिले थे और साथ ही बुझी बुझी सरगोशी सुनाई दी। शावीर ने गाड़ी को ब्रेक्स लगाए थे। हमारे पास हमारे बाबा नहीं है, अब हमारे बाबा नहीं है शारी। वो अचानक ही उसका हाथ पकड़ते हुए सदमे से बोलती। शावीर का दिल किसी गहरी खाई में डूबता चला गया। हम कैसे रहेंगे, हम कैसे रहेंगे, हमारे बाबा चले गए हमें छोड़कर। खुश्क होंठों पर हाथ रखते हुए सिसकियों का गला घोंट चुकी थी, मगर दिल में छुपा कर छुपा कर आंसू की सूरत में चेहरे पर झुका और वो अंदर ही अंदर टूटती चली गई। उसका जहन शल होता जा रहा था, उस में दर्द की टीसें उठ रही थी, दिल बैठता जा रहा था, पूरे जिस्म की ताकत जवाब दे गई थी। हमें हमारे बाबा के पास जाना है, हमें हमारे बाबा के पास लेकर चलो, हमें नहीं रहना यहाँ, हमें जाना है, हमें ज़िंदा नहीं रहना, नहीं रह सकते हम ऐसे, हम बर्दाश्त नहीं हो रहा कि बाबा क्यों चले गए, हम इस दुनिया में अकेला छोड़कर। कमरे का दरवाज़ा बंद करते हुए वो बाथरूम की तरफ बाकी थी। दिल दाड़े मारकर रोने को कर रहा था, मगर उसके सामने रोकर मजीद खुद को शर्मिंदा नहीं कर सकती थी। हरम ने सख्ती से उसका हाथ पकड़ते हुए उसे रोका था। जुनैरा की आंखों से आंसू जारी थे। दिमाग खराब था तुम्हारा, बोलो, जैसे तुम जानते तक नहीं हो, क्यों गए थे उसके साथ? I said यहाँ देखो और जवाब दो। उसे काम से पकड़ते हुए दागा बोला। जुनैरा ने कांपते हुए आंखें बंद की थी। अगर कुछ गलत हो जाता क्या करता मैं, बोलो, कब अकल आएगी तुम्हें, कब आहर कब? आही लफ्ज़ों पर दबाव डालते हुए उसकी कलाई को मरोड़ते हुए गुरूर गुर्रा कर बोला। जुनैरा नजरें झुकावे सिसक रही थी। हरब की पेशानी पर शिकनों का जाल था। उसने मुट्ठी भींची थी। जुनैरा ने उसके हाथ को देखा था जो मुसलसल गुस्से की वजह से कांप रहा था। हलक तर करते हुए जुनैरा ने नम आंखों से उसे देखा। वो उसकी कलाई छोड़ते हुए पीछे हटा था। तलाक चाहिए थी ना तुम्हें? मैं हरब शाह काजमी आज पूरे होश हवास में तुम्हें जुनैरा शाह को नहीं। जुनैरा रोते हुए उसके सीने सिमटते हुए चीखी थी। हरब का दिल शिद्दत से धड़का था। ओ प्लीज़ ऐसा मत करें, ऐसा मत करें हरब। उसकी चौड़ी पुश्त पर कमज़ोर बाजू का घेरा बनाते हुए वो बोली। उसे ये कहते हुए अपने हलक में कांटे चुभते हुए महसूस हुए थे। हरब बेसत खड़ा था। कमरे में सन्नाटा छाया हुआ था। जुनैरा उसकी तेज धड़कते दिल की धड़कन को सुन पा रही थी। जुनैरा ने पीछे होकर उसकी स्याह आंखों में देखा था। पेशानी पर बिखरे गीले बाल कोट में जो उसने जुनैरा को पहनाया हुआ था, वाइट शर्ट उसके मजबूत जिस्म से चिपक गई थी। वो पूरी तरह से भीग चुका था। क्यों हुआ था ऐसा? वो उसे बचाने के लिए आया था, उसकी हिफाजत करना चाहता था, मगर किस हक से? जिस लड़की ने कभी उसे अहमियत नहीं दी थी, क्यों वो उसकी इतनी परवाह करता था? जुनैरा ने होंठों को सख्ती से बीचा था। वो सर सपाट चेहरा लिए उसे देख रहा था। कुछ नहीं बोला था वो आज। फिर खामोश हो चुका था। वो तो तब भी कुछ नहीं बोला था जब उस लड़की ने उसे जहर तक देने की कोशिश की थी। जुनैरा ने ठहरे हुए झुरझुरी ली थी। हरब ने नजरें उठाकर उसको देखा। वो ठंड की वजह से कांप रही थी, मगर उसके जवाब की मुंतज़िर थी। आप चेंज कर लें, घर वाले हॉस्पिटल गए हैं, वो आते ही होंगे। वो संजीदगी से उसको कुछ देर बाद बोला था। जुनैरा ने हाली नजर उसके बेताब से चेहरे को देखा था। वो कब्र की तरफ बढ़ा था। जुनैरा की नजरों ने उसका पीछा किया था। उसके लिए कॉटन का वाइट सूट निकाल कर उसे थमाया और अपने लिए सादा वाइट सूट निकाला। मुझे तलाक नहीं चाहिए आपसे, मुझे आपके साथ रहना है। वह बेड पर कपड़े डालते हुए मजबूत कदमों के साथ उसकी तरफ बढ़ा। जुनैरा ने कदम पीछे लिए, उसकी आंखों में आंखें डाले संजीदगी से उसकी तरफ बढ़ रहा था। जुनैरा का दिल उछल कर हलक में आया था। जुनैरा दीवार से चिपक गई थी। उसके हाथ पैर फूले हुए थे। जब उसकी पुश्त दीवार से लगी थी, वो सपाट नजर से उसको देखकर कुछ इंच का फैसले पर रुका था। क्यों रहना है मेरे साथ? गंभीर लहजे में कहते हुए उसने उसके बराबर दीवार पर हाथ रखकर पूछा। जुनैरा ने थूक निकलते हुए हल्क तार किया और उसकी तरफ देखा। उसकी बड़ी बड़ी आंखों में ही देख रहा था। वो वो क्योंकि आप क्योंकि आप बुरे नहीं हैं और मैं। जुनैरा ने नजरें चुराते हुए कमरे में नजरें दुराई। उसके जवाब से मुतमईन न होते हुए हरब ने सर को हल्की सी जन्बिश दी थी। जुनैरा ने फिर से झुरझुरी ली। हरब ने लब बीचे और पीछे हटा। जुनैरा तेज धड़कते दिल के साथ कपड़े लेकर वॉशरूम की जानिब भागी थी। हरब ने पेशानी को दो उंगलियों से मसला था। जब उसकी चीख सुनाई दी, वो वॉशरूम की तरफ भागा था। सामने ही वो फर्श पोस होकर उसे शर्मिंदगी से देख रही थी। हरब ने उसके शूज़ पर गौर किया। वो छः फुट की हील पहने हुए वॉशरूम में घुसी थी और अब उसका पैर मुड़ चुका था। जुनैरा ने शर्मिंदगी से उसे फिर से घूरा था। उसके करीब नीचे घुटने टेकते हुए उसके पाँव से शूज़ निकालते हुए उठा। जुनैरा ने उसे पहली बार नफरत से हटकर मोहब्बत की नज़र से देखा था। वो शूज़ साइड पर रखते हुए उसकी तरफ हाथ बढ़ा चुका था। जुनैरा ने उसके हाथ को देखा, फिर बगैर कुछ सोचे हुए उसका हाथ थाम कर उठी थी। हरब ने उसकी संजीदगी से उसे देखा। वो हल्की सी मुस्कुराई थी, मगर फौरन मुस्कुराहट को छुपा चुकी थी। तकरीबन दो बजे का वक्त था। वो काम से अभी फारग हुआ था। बोलो। फोन कान से रखते हुए वो संजीदगी से बोला, सर इंस्पेक्टर हाशिम बोल रहा हूँ। इन्वेस्टिगेशन करते हुए कुछ अजीब और गरीब दलाइल सामने आ रहे हैं। आपको इस वक्त डिस्टर्ब करना नहीं चाहता था, मगर मैं ये बताना चाहता हूँ, जिस लड़की की शादी थी वो उनकी हकीकी बेटी नहीं थी। इनफैक्ट कोई उनकी कोई औलाद नहीं थी। इस लड़की को उन्होंने किसी यतीम खाने से अडॉप्ट किया था। मरजान के हाथ ठंडे पड़े थे। और दूसरी अजीब बात, आपने कहा था मिस्टर सिद्दीकी साहब आपके लिए काम करते थे, क्या ये सच है? इंस्पेक्टर हाशिम के सवाल पर मरजान को गहरी परेशानी में मुब्तला किया था। वो कुछ देर सोचने के बाद गोया हुआ, वो मेरे लिए इंपॉर्टेंट डाटा कलेक्ट करते थे। मैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करता था कि वो पिछले पाँच सालों से बहुत ईमानदारी के साथ अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे थे और हाल में उनका एक कंपनी में प्रमोशन हुआ था। लेकिन क्या आप जानते हैं कि उनका डार्क वेब के साथ गहरा ताल्लुक था? मरजान की पेशानी पर शिकनें अबरू थी उभरी थी और वह मुट्ठी भींचते हुए कमरे से बाहर निकला था। मुझे अब तक की इन्वेस्टिगेशन की फाइल चाहिए। मरजान ने लंबा सांस हुआ के सुपुर्द करते हुए कहा। ओके सर, मैं कल ही आता हूँ आपके पास। खुदा हाफिज़। वो कितने लोग मेरा भरोसा तोड़ने की इस लड़की को ढूंढना होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे अशीक को ढूंढना होगा, वो ज़रूर कुछ ना कुछ जानती होगी। उसका अचानक शादी से गायब होना क्या ये इत्तेफाक है या फिर वो जानबूझकर भागी थी? हो सकता है उनके साथ मिली हो। मुझे सबसे पहले इस लूसीफर का पता चलाना है। डैमिट और शाबिर हैदर राज ऑन टॉप बिजनेस रैंक, क्या ये भी इत्तेफाक है? है शाबिर हैदर शिरादी, तुम्हें मिलने का वक्त भी करीब है। नाइट सूट की पॉकेट्स में हाथ डालते हुए उसने संजीदगी से विंडो से बाहर देखते हुए सोचा। बेड के साइड पर बैठी हुई वो कब से कुछ सोच रही थी। शाबिर स्पार तासरात चेहरे पे लिए लैपटॉप पर काम कर रहा था। इस वक्त के बाद शहरी ने उसे बात करने की बहुत कोशिश की थी, मगर वो उसकी बात सुनने से इनकार कर रही थी। उसे मज़ीद परेशान नहीं करना चाहता था, इसलिए हम मुझसे जागने में उसका साथ दे रहा था। हमारे बाबा को जिसने भी कत्ल किया है हमें उसका पता लगाना होगा। हम हाथ पर हाथ धरे नहीं बैठेंगे। अगर शायरी हमारी मदद करेंगे तो हम ज़रूर पता लगवा लेंगे। अशीर ने गाल पर हाथ रखते हुए उसके जानिब देखकर सोचा। हमें आपका लैपटॉप चाहिए, हमें कॉलेज से प्रोजेक्ट मिला है, उसे पूरा करना है। अशीर ने कुछ सोच कर इत्मीनान से कहा, जबकि शावी ने सर उठाकर संजीदगी से उसको देखा। कैसा प्रोजेक्ट? शावी ने स्पार लहजे में पूछा। अशीक ने हल्क तर किया और उसका दिल तेजी से धड़क रहा था। आज वो पहली बार वो किससे झूठ बोल रही थी। आप आपको समझ नहीं आएगी, आपको आईटी के बारे में क्या पता। अशीक ने हवा में तीर छोड़ा, जबकि उसकी बात पर शावीर की कटावदार होंठों पर मुस्कुराहट फैली। आप तो बिजनेसमैन है ना, आपको सी सी प्लस प्लस के बारे में क्या पता, इसलिए हम कह रहे हैं आप हमें दे दें, हम कर लेंगे। अशीक ने दोबारा नादानी से कहा, वरना अगर उसे पता चल जाता कि उसके सामने बैठा हुआ शख्स इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का बादशाह है, उसका अपने लफ्ज़ों पर बेहद शर्मिंदगी होती। ओके ये लें। वो सोफे से उठकर उसके सामने बेड पर अपना ब्लैक लैपटॉप रखते हुए संजीदगी से बोला। अशीक ने कांपते हाथों के साथ लैपटॉप लिया। ये तो जा ही नहीं रहे, मैं उनकी प्रोफाइल कैसे देखूंगी? अशीक ने नाहुन होंठों पर दबाते हुए सोचा। शावीर ने मुस्कुराहट दबाते हुए पैंट की पॉकेट में हाथ डाले थे। हमें भूख लगी है, अशीक ने लब काटते हुए कहा, जबकि वीर ने एक आईब्रो उठाते हुए उठाया था। वो उसे टालने की चक्कर में थी। वो इतना मासूम नहीं था कि वो चला जाता और उसकी एक एक बात वो भी समझ रहा था। फाइन, मैं कुछ ऑर्डर कर देता हूँ, वह बेड पर अशीक के सामने लेटते हुए संजीदगी से बोला, जबकि अशीक ने दिल ही दिल में खुद को सौ गालियाँ दी। हमें नहीं करना, ये लें। वो लैपटॉप बंद करते हुए उसके सामने रखते हुए तंग होकर बोली, जबकि शाबीर ने लैपटॉप साइड पर रखते हुए जल्दी से उसकी गोद में सर रखा था। अशीक के चौदह तबक रोशन हुए थे। ये ये क्या कर रही हैं आप, उठे इधर से। उसका कंधा हिलाते हुए वो घबराकर बड़बड़ाई, मगर वो आंखें मूंदे उसकी एक्टिंग करते हुए सोचा था। शायरी वो रुहानसी हुई। वीर ना चाहते हुए मुस्कुराया था। एक बात बताएं फिर मैं उठ जाऊंगा, प्रॉमिस। वीर ने मुस्कुराहट दबाई। अशी ने घबरा कर उसको देखा, फिर हमें सहलाया। मैं आपका क्या लगता हूँ? वो मासूमियत से बोला, जबकि अशी के गले पर सुर्खी फैली। वो होंठ आपस में पेवस्त कर गई थी। आप आप हमारे फ्रेंड हैं, वो कुछ सोचते हुए गड़बड़ा कर बोले, जबकि उसकी बात पर वीर ने क्या का, का गला घोंटा। अच्छा तो आपका निकाह किससे हुआ है? वीर ने संजीदगी से कहा। वो आज से तंग करने की तैयारी में था। अशीक ने तू निकलते उसको देखा। हमें आपका नाम जाना है। अशीक ने आहर आहरकार अपनी हक की जाहिर की और शावीर ने उसकी ग्रीन आंखों में देखा। अशीक की पलकों ने झुरझुरी और वो लैपटॉप पर कुछ ओपन करते हुए उसके सामने रख चुका था।
अशीक ने लैपटॉप की तरफ देखा था। अशीक की आंखें हैरत से फैली थी। ये तो वो जानती थी कि वो कोई आम इंसान नहीं, मगर वो इतना खास इतना खास इंसान था वो ये भी नहीं जानती थी। अशी के जहन में अब तक के सारे वाक़े किसी फिल्म की तरह चलने लगे। किस तरह इस शख्स ने इन आदमी से बचाया था, किस तरह उसने उसे निकाह किया था, किस तरह उसने इतनी मोहब्बत दी थी बगैर किसी गरूर के, किस तरह वो आपसे मोहब्बत करता था, किस तरह वो उसकी परवाह करता था। अशी की हल्की सी मुस्कुराई। वो आज फिर से उस पर पहले से भी ज़्यादा भरोसा कर बैठी थी। हैप्पी नाउ? उसके सवाल पर अशीक ने सर को हाँ में हिलाया।